नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कांची बंसल। कहते हैं महिलाओं को ऊपर वाले ने शारीरिक रूप से बहुत मजबूत बनाया है। सच कहते हैं, एक महिला जब मां बनती है तो उसे बेहद दर्द से गुजरना पड़ता है और पुरुषों के मुकाबले ऐसी कई बीमारियां हैं जिससे कई महिलाओं को गुजरना पड़ता है। उन्हीं में से एक है यूरिन Infection, जिससे ज्यादातर महिलाएं परेशान रहती हैं। ये संक्रमण तब होता है जब bacteria यूरिन के रास्ते में प्रवेश करते हैं, जिससे यूरिन के दौरान दर्द, बार-बार urine आना और पैल्विक दर्द जैसे लक्षण पैदा होते हैं। UTI के इलाज के लिए आमतौर पर एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन बार-बार होने वाले संक्रमण से बचने के लिए रोकथाम बेहद जरूरी है। यूरिन Infection के लिए दवा से ज्यादा घरेलू इलाज कारगर है। स्वस्थ रहने के लिए पीने का पानी जरूरी है और ये UTI को रोकने के लिए जरूरी है। जब आप भरपूर मात्रा में पानी पीते हैं तो ये हानिकारक bacteria को बाहर निकालने में मदद करता है जो यूरिन के रास्ते में मौजूद हो सकते हैं। इसके अलावा हाइड्रेटेड रहने से यूरिन को पतला करने में मदद मिलती है, जिससे bacteria बाहर निकल जाते हैं जो यूरिन करते वक्त परेशान भी कर सकते हैं। ये ध्यान रखना जरूरी है कि जब UTI को रोकने की बात आती है तो सभी तरल पदार्थ एक जैसे नहीं होते, जबकि पानी सबसे ज्यादा अच्छा ऑप्शन है। कॉफी, चाय और सोडा जैसे अन्य तरल पदार्थ वास्तव में आपके UTI का खतरा बढ़ा सकते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि ये पदार्थ यूरिन के रास्ते में जलन पैदा कर सकते हैं और कुछ में ऐसे पदार्थ होते हैं जो bacteria के विकास को बढ़ावा दे सकते हैं। इसलिए UTI को रोकने के लिए पानी पीना सबसे अच्छा है। तो UTI से निजात पाने के लिए इन टिप्स को जरूर अपनाएं। फिलहाल के लिए इतना ही। नमस्कार।